नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके RRB ALP recruitment 2022 के बारे में। तो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि फुल डिटेल्स में आपके जो ऑनलाइन फॉर्म है वह कब से शुरू होने वाले हैं और लास्ट डेट क्या होने वाली है और इसका नोटिफिकेशन कब इशू होने वाला है। तो दोस्तों, आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिससे कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो पाए। और हम इस वीडियो में आपको पूरे फुल डिटेल्स में बताएंगे कि इसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएगा। तो वीडियो के साथ लगातार बनी रहिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जो RRB recruitment 2022 आने वाली है आपकी, तो इसमें आपके जो कुल टोटल पदों की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो RRB ALP assistant loco pilot recruitment 2022 vacancy details में आपको देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं RRB ALP notification and apply online application form. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जिसमें आपकी वैकेंसीज की बात करते हैं, इसमें जो टोटल वैकेंसीज आपकी आने वाली है चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर इसमें वैकेंसीज आने वाली है, जिसमें आपको एएलपी और टेक्नीशियन के पद देखने को मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जो इसमें आपकी एक्सेप्टेड वैकेंसी डिटेल्स है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो असिस्टेंट लोको पायलट के लिए इसमें जो हम बात करते हैं इसमें आपकी सत्ताईस हज़ार सात सौ पचानवे वैकेंसीज आने वाली है, जबकि टेक्नीशियन के लिए इसमें आपकी छत्तीस हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज होगी। और जो टोटल वैकेंसीज की बात करते हैं इसमें आपके चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर इसमें आपकी वैकेंसीज होगी आरआरबी में, जो आपकी न्यू रिक्रूटमेंट आने वाली है। अब बात आती है आपकी क्वालिफिकेशन की, तो बात करते हैं इसमें आप यहाँ पर देख पाएंगे इसमें आपको दसवीं बारहवीं आईटीआई और ग्रेजुएशन पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एज लिमिट की बात करते हैं इसमें आपकी जो एज लिमिट होने वाली है, जो आपकी मिनिमम एज लिमिट होनी चाहिए इसमें बीस ईयर्स होनी चाहिए, जबकि जो मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए अट्ठाईस ईयर्स होनी चाहिए। यानी कि जो आपकी एज लिमिट है बीस से अट्ठाईस वर्ष के बीच आपकी इसमें एज लिमिट होनी चाहिए। और जो आपको इसमें एज की छूट मिलने वाली है वो इसमें आपको गवर्नमेंट रूलों के हिसाब से इसमें आपको एज की छूट मिलेगी। जबकि आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस होने वाली है इसमें आपकी पाँच सौ रुपये फ़ीस होने वाली है, जबकि SC ST PWD and ex service man के लिए इसमें आपकी ढाई सौ रुपये फ़ीस होने वाली है पर कैंडिडेट। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से इसमें आपको पे स्केल मिलने वाला है, जिसमें आपकी लोको पायलट की जो आपकी इसमें सैलरी होने वाली है पैंतीस हज़ार रुपये से इसमें आपकी सैलरी शुरू होगी, जबकि इसमें टेक्नीशियन के लिए इसमें आपकी जो सैलरी होने वाली है छब्बीस हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ होगी। कौन कौन अप्लाई कर पाएगा तो फ्रेंड्स इसमें male and female candidate apply कर कर पाएंगे ऑल ओवर इंडिया के, जिसमें आपके चौबीस जोन्स आते हैं रेलवे के। आप यहाँ पर देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो डिपार्टमेंट नेम की बात करो तो आप यहाँ पर देख सकते हो railway recruitment board. Post post की बात करते हैं इसमें जो आपकी एएलपी और टेक्नीशियन की इसमें आपकी पोस्ट आने वाली है, जबकि आप यहाँ पर देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर इसमें आपकी वैकेंसीज आएगी। जॉब जोन की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन मोड की बात करते हैं इसमें आपका जो एप्लीकेशन मोड होने वाला है वो आपको होने वाला है अप्लाई ऑनलाइन करना पड़ेगा। जबकि एग्जाम मोड की बात करते हैं इसमें आपका CBT first and CBT second इसमें आपका एग्जाम मोड होगा। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं बारहवीं आई टी पास आपके पास होना चाहिए ज़रूर। और यहाँ पर आप देख पाएंगे जिसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो इसमें जनरल के लिए और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये, जबकि एस सी एस टी के लिए इसमें आपकी फ़ीस होने वाली है ढाई सौ रुपये पर कैंडिडेट। और जो एग्जाम डेट की और सी बी टी फर्स्ट की बात करें तो notify soon, exam date C B T second और नोटिफाई सून। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो इसकी Indian railway dot government dot in पर जाकर आप चेक कर पाएंगे। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात आती है आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे, तो सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। वहाँ पर से आपको क्या करना होगा, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना होगा और उसे केयरफुली रीड करना होगा, जिससे कि आपको फॉर्म फिल करते समय कोई भी परेशानी ना हो। अब आपको क्या करना होगा, अप्लाई ऑनलाइन लिंक पर जाना होगा। वहाँ पर आपको क्या करना होगा, उस पर जाने के बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा अपने mobile number and email ID के माध्यम से, जो आपका फ़िलहाल एक्टिव हो। जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं you will get RRB ALP one time password to register mobile number and email ID. Pay application fees in online mode by selecting payment credit card, debit card और यूपीआई के माध्यम से भी आप अपना फीस पे कर पाएंगे। जबकि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, इसमें आपके पास सभी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। जबकि इसमें आपको क्या करना होगा, upload scan photograph and signature in acceptable format and size. Finally click on the declaration box to final submission of RRB ALP application form 2022 and step nine में take a print out for filled application form for the further use. तो दोस्तों इस प्रकार इसमें आपको अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों जिसमें आपकी वैकेंसीज आने वाली है अप्रैल माह में आपकी इसमें वैकेंसीज आ सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।